हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको ATOMY main Structure kaise lagate हैं वो समझाऊँगा। उसके साथ मैं आपको ये बताऊँगा स्ट्रक्चर लगाते समय क्या गलती नहीं करनी है, पावर लेग का क्या इस्तेमाल होता है, कैसे यूज करना है पावर लेग, और कैसे फैमिली की आईडी, अगर आप इंटरेस्टेड हो अपने घर की और भी आईडी लगाने में, जैसे कपल की तो एक ही आईडी लगती है हस्बैंड वाइफ की, बट अगर आप और भी आईडी लगाते हो तो क्या मिस्टेक नहीं करना है। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। एटॉमी का मार्केटिंग प्लान बाइनरी है, दो लेग यानी एक लेग लेफ्ट है एक राइट लेग है, और दो ही स्पॉन्सर आप लगा सकते हो। ये हो गया आपका ए लेफ्ट साइड में और ये हो गया बी। याद रखिए दोस्तों, एटॉमी में पहली आईडी खुद ब खुद लेफ्ट में ही लगती है, दूसरी आईडी राइट में। आप पहली आईडी राइट में नहीं लगा सकते हो, पहली लेफ्ट में ही लगेगा। इसीलिए आपको कैसे स्ट्रक्चर लगाना है, आपके पास दो से अधिक आईडी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठवीं, पचास, सौ, जितनी आईडी आए, आप लेफ्ट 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 एक के नीचे एक और राइट वाले के ये लेफ्ट साइड है, एक के नीचे एक लगाते चले जाना है। दूसरा आपने क्या मिस्टेक नहीं करना है आईडी लगाते समय, ये हो गई आपकी आईडी। अब आपने लेफ्ट में एक आईडी डाली, राइट में डाली। अब जनरली लोग मिस्टेक क्या करते हैं, वो नीचे वाले लीडर्स की भी लेफ्ट एंड राइट करना शुरू कर देते हैं। ये देखिए इस तरह से। अब आप समझिए कि अगर आप किसी का दोनों साइड बनाओगे, या अगर आपका कोई भी टीम मेंबर कहता है कि सर आप मेरा अभी दो साइड बना दीजिए और मैं फ्यूचर में काम कर लूँगा, तो देखिए आप एक बात सोचिए कि अगर किसी का दोनों साइड चल रहा है तो वो क्यों काम करेगा फ्यूचर में। अगर आप इन सारी आईडियों को एक के नीचे एक लगाते तो सबको 50%, कहने का मतलब है कि सबको कुछ ना कुछ सपोर्ट एक के नीचे एक मिलेगा। बट आपने अगर इस व्यक्ति को यहाँ पे लगाया है और ये काम नहीं कर रहा है, मान लीजिए ए, तो इसको तो सपोर्ट मिलेगा ही नहीं ना। लेकिन अगर आपने इसको यहाँ लगाया होता तो ये दोनों आईडी भी नीचे आ जाती। इसीलिए कभी भी किसी का दो साइड मत बनाइए अगर वो एक्टिव नहीं है। हाँ, अगर आपके नीचे कोई लीडर एक्टिव है और आपको लग रहा है कि यार उसका राइट साइड कमजोर है, बेशक आप चाहो तो उसको राइट में सपोर्ट कर सकते हो। आपको लगता है लेफ्ट कमजोर है तो आप लेफ्ट में सपोर्ट कर सकते हो। तो सिचुएशन के अकॉर्डिंग, लेकिन कोशिश कीजिए कि मैक्सिमम आईडी एक के नीचे एक आप लगाते चले जाइए ताकि सबको एक दूसरे का फायदा मिले। दो साइड कभी किसी का नहीं बनाइए।
दोस्तों, एटॉमी में पावर लेग, देखिए कुछ ऐसी चीज़ है कि इंडियन कंपनीज में लोगों के पावर लेग की हैबिट पड़ी हुई है। अब एटॉमी में भी लोग ये मिस्टेक कर रहे हैं, आप भी कर रहे होगे। कभी भी अपने अपलाइन के ऊपर डिपेंड मत होइए कि आपकी एक लेग आपका अपलाइन चलाएगा, कभी भी ये मिस्टेक मत कीजिए। अगर आपका अपलाइन कोई भी आईडी देता है, मान लीजिए आपका अपलाइन है मिस्टर एक्स, ओके, और ये हो आप यू, अगर आपका अपलाइन आपको आईडी देता है, most welcome, A B C D आप लेते चले जाइए, बट इनका कॉन्टैक्ट नंबर आप लेके रखिए। आपको पता होना चाहिए कि ये लोग कौन है, ओके। आप अपने राइट में भी लगा रहे हो, लेकिन अपनी कुछ आईडी अपने लेफ्ट में भी रखिए अगर आपका अपलाइन आपको ऊपर से सपोर्ट कर रहा है, क्योंकि आपको नहीं पता कि आपका अपलाइन आज काम कर रहा है कल नहीं करेगा। तो आपके पास इन सारे लोगों का कॉन्टैक्ट रहना चाहिए। और दूसरी चीज़ ये कि कभी भी अपने अपलाइन के ऊपर मत डिपेंड कीजिए। आपने अपने अपलाइन के साथ ज्वाइन किया, हो सकता है आप उसकी ज्वाइनिंग के एक साल के बाद ज्वाइन कर रहे हो, तो उसने तो अपनी सारी कीमती आईडीज तो लगा डाली है ना। अब आप मान लीजिए यहाँ पे एक हज़ार लोग उनके हो गए हैं और आपने ज्वाइन किया, अब आप सोचो कि आपकी अपलाइन एक लेग आपको इस तरह से सपोर्ट दे और आप दूसरी तरीके से दूसरी साइड चलाओगे, तो आपके अपलाइन ने तो ऑलरेडी अपनी हजार आईडी तो निकाल ही दी है ना, उसके पास वो कोटा खत्म हो गया। प्लस अगर आपने बड़ी अचीवमेंट लेना है तो जैसे हमारा बायां पैर और दायां पैर मजबूत होता है तो हम तेज भाग सकते हैं, उसी तरह से एटॉमी में आपको अपने दोनों साइड कंट्रोल होना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, एटॉमी में लोग एक और मिस्टेक करते हैं, उन्हें लगता है ना कि घर की वो ज़्यादा आईडी लगा लेंगे, भाई की, बहन की, फादर की, मदर की, ओके, कपल की तो एक ही आईडी लगती है, तो ज़्यादा इनकम कर सकते हैं। ये एक मिथ है दोस्तों। कभी भी आप जो है अगर अपने घर की मल्टीपल आईडी लगा के काम करोगे तो बेनिफिट नहीं है। बिल्कुल घर की आईडी लगाओ, लेकिन उनको भी मौका दो कि वो अपना नेटवर्क लेके आए। जैसे सपोज करो हमारा कोई भाई है, तो अगर उसका भी एक नेटवर्क होगा, अगर हम उसका भी दोनों साइड लगा रहे हैं, मान लीजिए ये हमने अपने ब्रदर की आईडी लगा दी, ओके, अब हम सोच रहे हैं कि स्टार्टिंग से ही हम उसके भी दोनों तरफ काम करें, तो अब आप सोचिए कि जो आईडी लेफ्ट में जानी थी, इस व्यक्ति को मिलनी थी, सी को, ओके, उसकी भी आईडी हमने दो लेग कर दिया। अब मान लीजिए हमने और एक घर की एक आईडी लगा दी अपने फादर के नाम पे, और फिर फादर के नीचे भी आईडी लगा रहे हैं दोनों साइड। तब आप सोचिए कि क्या हो रहा है कि ये जो सारी आईडी थी जो कि नीचे जा सकती थी यहाँ पे, इसको इस व्यक्ति को इन तीन आईडी, एग्जाम्पल बता रहा हूं, ये सपोर्ट तो माइनस हो गया ना, इस व्यक्ति को जो ये चार आईडी की सपोर्ट मिलती वो तो माइनस हो गई ना। अब कल को मान लो ये तेज काम करे तो इसे तो ये नहीं मिला। तो पहले आपने क्या करना है, कि आपकी ये जो टॉप आईडी है, ओके, इसको पहले auto pilot auto pilot mode पे लेके जाना है कि इसमें ऑटोमेटिकली रोज के रोज काम हो रहे हैं, आपके लीडर्स रेडी हो चुके हैं, वो एक कमांडो की तरह काम कर रहे हैं खुद ब खुद, बिना किसी प्रेशर में, आपके कहने के आपके कहने की वजह से नहीं, वो खुद से अचीवमेंट लेना चाहते हैं। उनकी मेंटेलिटी में आ गया कि उन्हें एटॉमी से बड़ी अचीवमेंट लेना है। जब आपकी ये आईडी, मेन आईडी सेट हो जाए, इसका लेफ्ट एंड राइट, तब कभी अगर आप नीचे अपने घर की एक आईडी और लगाते हो और उसके बाद उसके नीचे आईडी लगाओगे तो यहाँ का आईडी का जो भी पीवी होगा, ओके, वो नीचे से ऊपर तक सबको बेनिफिट करेगा। और अगर आप एक्टिव हो तो आप आज के छह महीने एक साल बाद भी इस आईडी को धीरे धीरे ग्रो कर सकते हो। तो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद, ऑल the best. आप इन तीन चार गलतियों को प्लीज ना दोहराएं। नंबर वन, पहला स्ट्रक्चर एकदम सही से लगाएं, अपना लेफ्ट एंड राइट बैलेंसिंग लेके चलें। किसी भी लीडर, इनएक्टिव लीडर, वर्ड पे ध्यान दें, इनएक्टिव लीडर का दो साइड नहीं बनाइए। अपलाइन के भरोसे पावर के ना रहिए। बहुत सारे अपलाइन ये बता कहते हैं कि हम आपका एक साइड चलाएंगे, आपको देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये मिथ है। आज के एक साल बाद, छह महीने बाद कौन क्या करने वाला हमें नहीं पता, हमारे नीचे कैसा लीडर आने वाला हमें ये भी नहीं पता। हमें हजार आईडी नहीं, हमें एक लीडर चाहिए जो हजार लोगों को संभाल सके। और घर की मल्टीपल आईडीज को लगा के आप अपनी टीम की ग्रोथ को स्लो मत कीजिए। इनकम तब भी उतनी आती है मल्टीपल आईडी में भी, और एक आईडी आपकी टॉप जाएगी इंपीरियल मास्टर के लिए तो भी बहुत अच्छी इनकम आएगी। आपको अगर मल्टीपल आईडी में काम करना तो पहले टॉप आईडी को सेटल कीजिए, ऑटो मोड पे लाइए और फिर दूसरी आईडी पे काम कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।